हम अब आ जाते हैं अपने इस वाले कोड में, ठीक है। ये हमने टर्नरी ऑपरेटर कवर कर लिया है लास्ट। अब हम जा रहे हैं कंपैरिजन ऑपरेटर की तरफ। अच्छा जी, <coughs> कंपैरिजन ऑपरेटर जो होता है ना वो एक ऑपरेटर है। जितने भी कंपैरिजन ऑपरेटर हैं उसके बारे में ये हमेशा याद रखिएगा कि कंपैरिजन ऑपरेटर जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ बूलियन रिटर्न कर सकते हैं और कोई भी डेटा टाइप रिटर्न नहीं कर सकते। अच्छा, इस एग्जाम्पल में अगर आप नोट करें तो मैंने कहा कि यार एक वेरिएबल बनाओ टेम्परेचर, उसमें यूज़र से इनपुट लो, ठीक है। प्रॉम्प्ट भी एक तरीका है इनपुट लेने का जो कि not recommended है। हम फॉर्म से इनपुट लेंगे हमेशा, जैसे इस class में हम शुरू से लेते हुए आए हैं, ठीक है। लेकिन फ़िलहाल मैंने यहाँ पे प्रॉम्प्ट लगा दिया है टाइम को सेव करने के लिए। अच्छा, ये प्लस जो लगा हुआ है इसका मतलब है कि इस जो भी इनपुट यहाँ से दिया जाए उसको नंबर में कन्वर्ट करके इस वेरिएबल में डाला जाए, ठीक है। इस प्लस का मतलब ये है। अच्छा, तो मैंने कहा कि if temperature equals equals thirty, अगर एग्जैक्टली थर्टी बंदे ने बोला है, टेम्परेचर अगर एग्जैक्टली थर्टी है तो यहाँ पे क्या लगा दो, कंडीशन is true लगा दो, अदरवाइज कंडीशन is false लगा दो, ठीक है। तो ये तो हमने देख लिया कि यार एक कंपैरिजन ऑपरेटर है, कंपैरिजन ऑपरेटर हमेशा बूलियन रिटर्न करेगा, कोई और चीज़ रिटर्न नहीं कर सकता कंपैरिजन ऑपरेटर। अब ज़रा हम देखते हैं कि इस इक्वल्स इक्वल्स के अलावा कौन-कौन से कंपैरिजन ऑपरेटर हैं। यहाँ पे मैंने एक लिस्ट भी इसकी बनाई हुई है, ठीक है जी। Equals to, not equals to, less than, greater than, less than और इक्वल टू और ग्रेटर देन और इक्वल टू, ये सारे कंपैरिजन ऑपरेटर हैं जो javascript में मोस्ट कॉमनली यूज़ होते हैं। अच्छा, हम ज़रा कोई इंटरनेट से भी देख लेते हैं कंपैरिजन ऑपरेटर्स javascript, ठीक है। तो ये हमारे पास डब्ल्यू थ्री स्कूल पे एक लिस्ट आ गई है, ये वो तमाम कंपैरिजन ऑपरेटर्स हैं, ठीक है। तो यही वाले हैं, इसके अलावा और कोई यहाँ पे भी इन्होंने मेंशन नहीं किया है, ठीक है। ये लिंक मैं आपसे शेयर भी कर देता हूँ, सही है। ये लिंक मैं यहीं पे अटैच कर देता हूँ इस फाइल के साथ, सही है। ये मैंने लिंक यहाँ पे अटैच कर दिया। तो यहाँ पे तमाम कंपैरिजन ऑपरेटर और उसको आप ट्राई भी कर सकते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स भी बना के दिखाई हुई हैं कि अगर अभी एक इनके पास एक एक्स वेरिएबल है जिसमें फाइव मौजूद है, ठीक है। तो ये बोलते हैं कि भाई एक्स इक्वल्स इक्वल्स एट तो फॉल्स ऑब्वियसली, क्योंकि एक्स में तो फाइव है। एक्स इक्वल्स इक्वल्स फाइव तो ये ट्रू, और एक्स इक्वल्स इक्वल्स फाइव तो ये भी ट्रू। अच्छा, अब आप नोट कीजिए यहाँ पे ना कंपैरिजन ऑपरेटर में एक डबल इक्वल्स है और एक ट्रिपल इक्वल्स है। डबल इक्वल्स जो है वो not recommended है, ठीक है। डबल इक्वल्स मैं भी कहीं पे आपने देखा होगा अभी तक इस्तेमाल नहीं किया मैंने, तो डबल इक्वल्स जो है वो not recommended है। डबल इक्वल में और ट्रिपल वाले में डिफरेंस ये है कि ये जो डबल इक्वल्स है ना ये लूज़ चेकिंग है, ये इतना ज़्यादा स्ट्रिक्टली चीज़ों को चेक नहीं करता, ठीक है। मिसाल के तौर पे अगर कोई चीज़, जैसे ये आप देख रहे हैं एक्स नंबर में मौजूद है, ये जो वेरिएबल एक्स में फाइव लिखा हुआ है ये न्यूमेरिक फाइव है, ये स्ट्रिंग में नहीं लिखा हुआ। लेकिन जब इसको स्ट्रिंग से मैच करवाते हैं तो भी ये क्या करता है, उसको बोलता है हाँ सेम है। ये डेटा टाइप को चेक नहीं कर रहा है, सिर्फ वैल्यू को यहाँ पे चेक कर रहा है, ठीक है। तो ये नॉट रिकमेंडेड है हाउएवर, तो ये आपने कभी भी इस तम-, अ, कोशिश करना है कि आप कभी भी इसको यूज़ ना करें। अच्छा, उसके बाद जो है वो ट्रिपल इक्वल्स टू है। इसके बारे में इन्होंने कहा है कि equal value and equal type, ये दोनों चीज़ें चेक करता है, वैल्यू को भी चेक करता है और टाइप को भी चेक करता है। यही वजह है कि आप देखें x triple equals to five किया तो ट्रू है, लेकिन x triple equals to string वाला फाइव जब किया तो ये फॉल्स है इसके अंदर, ठीक है। तो ये वाला रिकमेंडेड है, सब जगह पे यही आप देखेंगे लगा हुआ आपको नज़र आएगा। अच्छा, उसके अलावा नॉट इक्वल्स टू है। नॉट इक्वल्स टू जो है वो जस्ट अपोजिट है, इक्वालिटी का अपोजिट है। मिसाल के तौर पे अभी क्या होता है कि जब मैं एग्जैक्टली थर्टी देता हूँ ना, जब ही मेरे पास ट्रू आता है। इसको ज़रा मैं, अ, फाइल को रन करके अब देखते हैं, फाइल को रन करके आगे की बात करते हैं, ठीक है। अब मैं एग्जैक्टली थर्टी दूंगा ना, जब ही लिखा हुआ आएगा कंडीशन ट्रू, ठीक है। लेकिन अगर मैं थर्टी के अलावा थर्टी वन भी दूंगा तो कंडीशन इज़ फॉल्स आएगा, ठीक है। अगर मैं थर्टी वन के अलावा, उम, ट्वेंटी नाइन दे दूँ, एक कम उससे, तो भी फॉल्स है कंडीशन। अब अगर इसको मैं नॉट इक्वल कर दूँ ना तो ये उसका अपोजिट है। मतलब पहले कंडीशन सिर्फ थर्टी पे ट्रू होती थी ना, अब सिर्फ थर्टी पे फॉल्स होगी, सही है। अब सिर्फ थर्टी पे क्या होगी, फॉल्स होगी। अब मैंने थर्टी किया तो अब थर्टी पे फॉल्स है ये, थर्टी के अलावा सब पे ट्रू है ये, थर्टी वन पे भी ट्रू रहेगी और ट्वेंटी नाइन पे भी, और इसके अलावा जितने भी पूरे नंबर हैं सब पे ये ट्रू रहेगी, सिर्फ थर्टी पे ये फॉल्स हो जाएगी। तो ये इसका अपोजिट है, हमने ये देख लिया। अच्छा, उसके अलावा हमारे पास लेस देन और ग्रेटर देन ये आप सब लोग इस्तेमाल कर चुके हैं, लेकिन हम फिर भी इसको ज़रा चला के देख लेते हैं। तो मैंने कहा लेस देन अगर टेम्परेचर हो थर्टी के, तो अब ये कंडीशन कब ट्रू होगी, जब यूज़र थर्टी से कम इनपुट देगा, ठीक है। ट्वेंटी नाइन तक ये ट्रू होगी। माइनस में भी दे सकता है यूज़र ज़ीरो माइनस ट्वेंटी नाइन तक, यानी, अ, ये ट्रू रहेगी वैल्यू। ट्वेंटी नाइन से जैसी ही थर्टी होगी और थर्टी अबव होगी तो ये कंडीशन फॉल्स होना शुरू हो जाएगी। तो अब ज़रा देखते हैं मैं इसको चलाकर। मैंने कहा कि यार, अ, ट्वेल्व, तो इस पर ये ट्रू है। मैंने कहा कि ट्वेंटी, इस पर भी ट्रू है। और मैंने कहा कि भाई ट्वेंटी एट, इस पर भी ट्रू है। ट्वेंटी नाइन पे भी ट्रू है ये, ठीक है। थर्टी जैसे ही होगा ये फॉल्स होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। फिर थर्टी वन और सो ऑन, फोर्टी, इस पर फॉल्स रहेगा ये, ठीक है। तो आपने नोट किया कि ये ट्वेंटी नाइन तक ये ट्रू है, क्योंकि अभी होता क्या है यहाँ पे कि इस जगह पे यहाँ पे ट्वेंटी नाइन लिखा हुआ गया, तो आप देखें ट्वेंटी नाइन इज़ लेस, ये, अ, मतलब एक ऐसे एरो से ही बता रहा है कि यार इस तरफ वाला छोटा है, इस तरफ वाला बड़ा है, ठीक है। तो twenty nine is less than thirty. अच्छा, अगर इस ये ऑपरेटर को भी ना जो लेस देन ग्रेटर देन है, इसमें मोस्ट ऑफ द टाइम बहुत सारे लोगों को ना कन्फ्यूजन रहती है कि यार ये क्या चक्कर है ना, आ, मतलब मिस्टेक हो जाती है कि कौन सा लेस है और कौन सा ग्रेट है ना। तो उसका भी मैं आपको एक, एक छोटी सी चीज़ है जो मैं अपने मैं इसको किस तरह याद रखता हूँ वो मैं आपसे शेयर कर देता हूँ, तो मे बी वो आपके लिए भी हेल्पफुल रहे। खुल जा सिम सिम। अच्छा, तो हम ये इमेजिन करते हैं कि ये एक वैल्यू यहाँ पर है और एक वैल्यू यहाँ पर है, ठीक है, और बीच में इसके क्या लगा हुआ है, ऐसे करके ये इक्वालिटी लगी हुई है ना। इसका मतलब है कि ये दोनों जो है वैल्यूज़ वो क्या है, ये दोनों वैल्यूज़ जो है वो इक्वल हैं, ठीक है। मतलब ये वाला भी जो पार्ट है आप देखें, ये वाला भी इक्वल है इसके, और यहाँ पे जो पार्ट है ये भी इक्वल है, ठीक है। इमेजिन कर लें इसको आप एक तराजू के तौर पे इमेजिन कर लें कि यहाँ पे ना एक ऐसे, यहाँ पे एक ऐसे क्या लगा हुआ है, पुली लगी हुई है, ठीक है, और यहाँ पे वो वैल्यू ऐसे लटकी हुई है, ये इधर वाली वैल्यू की बात हो रही है, और यहाँ पे एक वैल्यू ऐसे लटकी हुई है, ठीक है, और ये इधर वाले की बात हो रही है। तो अगर आ, सही है, तो अब जैसे पुराने ज़माने वाले टीवी में भी आपने देखा होगा कि भाई ऐसे वॉल्यूम का बनाया हुआ होता था कि भाई अगर आप इस तरफ ऐसे रोटेट करेंगे तो क्या होगा, वॉल्यूम ऐसे कम हो रहा होगा। तो आप इसको ऐसे इमेजिन करें कि भाई ये सम टाइम सीधा रहेगा, और जब ये ऐसे हो गया ना तो इसका मतलब है कि ये वॉल्यूम, ये लो वॉल्यूम है, इस तरफ वाला जो है ना वो कम है, और अगर ये ऐसे हो गया तो इसका मतलब है कि इस तरफ वाला जो है वो कम है, ये ये इस तरफ वाला ज़्यादा और इस तरफ वाला कम है ये, ठीक है। तो ये ऐसे डिनोट कर रहा है। तो वॉल्यूम वाला जो है वो ऐसे करके होता है जैसे मैंने ऊपर ड्रॉ किया है, लेकिन आजकल जो है वो दोनों उसको ऐसे करके बना रहे होते हैं थोड़ा ये, ठीक है, थोड़ा सा फ़र्क है लेकिन ऑलमोस्ट एक ही चीज़ है ये। I think कि ये जो है ना इस वाले लोगों से ही इवॉल्व होके ना फिर ये कुछ ऐसा बन गया बाद में, ठीक है। पहले ये ऐसा हुआ करता होगा, मतलब इन्होंने बोला थोड़ा इसको भी बराबर करके बीच वाले को ऐसे हटा दो। <laughs> वेल, तो ये मेरी इमेजिनेशंस थी जो मैंने आपसे शेयर कर दी। इस तरह करके इसको अगर आप अगर भूल जाते हैं आप भी तो आप इसको इस तरह याद रख सकते हैं। वेल, अच्छा, तो हमने क्या देखा कि भाई आ, ये टेम्प बता रहा है ये कि भाई ये टेम्प जो है ना इस तरफ वाला ये छोटा है, थर्टी बड़ा है। अगर ऐसा होगा तो ये कंडीशन ट्रू है। तो यहाँ पे ट्वेंटी नाइन तक तो ऐसा है, लेकिन जैसे ही यहाँ पे थर्टी हो जाता है तो thirty is not less, thirty less नहीं है, थर्टी से थर्टी लेस नहीं है, इक्वल है ये, लेस नहीं है। तो मैं यहाँ पे क्या बोलता हूँ, मैं बोलता हूँ कि यार यहाँ पे लेस देन और इक्वल टू, ये एक और ऑपरेटर है हमारा, ठीक है। तो अब ये क्या करेगा कि जब ये थर्टी थर्टी दोनों तरफ बराबर होगा ना तो भी ये असल में ये क्या कहता है, लेस देन और इक्वल टू, कि या तो लेस हो या तो इक्वल हो। तो अब यहाँ पे मैं वापस टेम्प लिखता हूँ और अब मैं इसको थर्टी जब दूंगा ना तो भी ये बोलेगा कि भाई ये पहले ट्वेंटी नाइन तक ट्रू आता था, अब थर्टी तक ट्रू आएगा, ठीक है। ट्वेंटी नाइन ट्रू और थर्टी भी ट्रू, सही है। अब थर्टी वन पे ये जाके फॉल्स करेगा, अब थर्टी वन पे फॉल्स करेगा अब ये, ठीक है। अच्छा, इसी तरीके से अब ये लेस देन हो गया, अब ये ग्रेटर देन, ठीक है, तो आप यहाँ पे देखें ये कह रहा है कि टेम्प ग्रेटर देन होना चाहिए और इक्वल टू होना चाहिए। ठीक है, मतलब टेम्प को ग्रेटर का मतलब है कि थर्टी से ऊपर ऊपर हो या थर्टी के इक्वल हो। ठीक है, ग्रेटर और इक्वल। तो अब हम यहाँ पे इसको देना शुरू करते हैं ज़रा वैल्यूज़ और देखते हैं कि क्या होता है। मैंने कहा कि यार ट्वेंटी नाइन फॉल्स, ठीक है, क्योंकि ग्रेटर चाहिए उसको इस बारी। अच्छा, थर्टी ट्रू हो गया। अब थर्टी से ये ट्रू देना शुरू करेगा, थर्टी वन पे भी ट्रू देगा, ये फोर्टी पे भी ट्रू देगा, सब जगह पे ये ट्रू दे रहा होगा अब। ठीक है, तो ये हमने कंपैरिजन ऑपरेटर कौन सा पढ़ लिया, लेस देन इक्वल टू और ग्रेटर देन इक्वल टू। ठीक है, ये सारी चीज़ें हमने कवर कर ली हैं यहाँ पे। तो इस कंपैरिजन ऑपरेटर से मुताल्लिक़ अगर किसी का कोई सवाल है तो वो पूछ ले।